नमस्कार दोस्तो स्वागत था आपका टैक्नो डिफेंस अपडेट पे तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप सबको इस साल की सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट कवर बताने वाला हों क्योंकि यह जो न्यूज है यह हमारे जो भविश्य के फाइटर जेट होंगे तो उनसे जूड़ी होगी और साथ में आपका यहाँ पर यह भी डाउट साफ हो जाएगा कि क्या सच में जो भारतिय कमपनिया है वे टाइम के उपर हमारे जो काफी ज़्यादा कॉंपलेक्स फाइटर जेट होते हैं तो उनको बनाने में शक्षम है क्योंकि यहाँ से आपको अंदाजा लग जाएगा कि कोविट जैसी महामारी की मार जहलने के बावजूद भी हमारी खुद की कमपनियों ने यहाँ पर कितना ज़्यादा बेटर वर्क किया है और इसी के साथ में जो यहाँ पर लगातार HL की आलोचना करते हैं तो उनके लिए भी यह एक HL की तरफ जो officials हैं उनसे सामने निकल करके आई है और नहीं किसी media houses ने अपना जो analysis है वो यहाँ पर publish किया है इस बार खुद D.I.D.O के जो document है वे मैं आपको दिखाऊंगा और कहां पर इसका mention किया गया है तो उसके बारे में भी मैं आप सब को इस video में बताने वाला हूँ तो उससे पहले आप अभी से video को like करके comment section में जा करके जहिन comment कर दीजेगा और ये जो news है ये आप सब इस साल की सबसे ज़्यादा बड़ी news भी मान करके चल सकते हैं तो दोस्तो D.I.D.O ने एक document यहाँ पर release किया है जिसके माध्यम से उन्होंने ये बताया है कि आने वाले 4 दिनों के दे करके 400 ऐसे weapons हैं जो कि D.I.D.O की side से देखने को मिलेंगे तो ये जो document है आप सब अपनी screen के उपर देख सकते हैं जहां पर ये बताया गया है कि तेजिस MK2 का जो static display है वो defense expo के अंदर किया जाएगा तो अब इस document को देखने के बाद आप में से बहुत से लोग कहेंगे ह हमारे chill की निगा थोड़ी है जो हम इतने बड़े document में Tejas MK2 जैसा छोटा word यहां पर ढूंड लेंगे तो देखी दोस्तो इसके लिए मैंने इलाज कर दिया है आप अपने screen के उपर इसकी जो छोटी cutting है उसे देख सकते हैं जहां पर मैंने underline भी करने की कोशिश की है तो यह यहां पर आप सब देख सकते हैं कि Tejas MK2 का जो static display है वो यहां पर किया जाएगा लेकिन क्या ऐसा भी हो सकता है कि DRU की तरफ से इसका जो छोटा scale model है वो यहां पर display कर दिया जाए और हम सब का यहां पर cut जाए तो देखी दोस्तो इसके chances अब काफी ज्यादा high है क्योंकि सब Tejas MK2 का जो static display है वो यहां पर किया जाएगा और लगबग आप सब को किसी भी defense expo या फिर किसी भी event के दोरान जो static display देखने को मिलते हैं तो वहां पर जो full size का prototype या फिर जो static display है वो यहां पर किया जाता है तो इसके chances अब काफी जादा high है क्योंकि पहले से ही हमारा जो Tejas MK2 है वो अपने काफी जादा advanced stages में है उसका जो prototype है पहले ही यह खबर आ चुकी थी कि इस साल के end तक उसका जो roll out है वो यहां पर किया जा सकता है तो दोस्तों overall यह अपने आप में काफी जादा बड़ी news है और HAL को यहां पर काफी सारे जो components हैं वे पहले ही मिल चुके हैं जै कि संख्या में हमारे एमका के लिए भी यहां पर मिल चुके थे तो इस साल का जो defense expo है वो काफी जादा खास होने वाला है क्योंकि सबसे पहले तो इस बार DRDU का जो light category का tank है वो भी आप सबको देखने को मिलेगा जो कि भारत का पहला light weight category का सुवदेशी tank यहां पर होने व यहां पर अकेले DRDU की side से लगबग 300 से ले करके 400 ऐसे defense weapons है जिनका यहां पर static display किया जाएगा तो overall इस बार का यह जो defense expo है यह काफी ज़्यादा exciting होने वाला है तो वहां से जैसी ही और भी कोई news सामने निकल करके आती है तो वो मैं आप सबको वीडियो के माध्यम से दे द कमेंट section में बताएगा और साथे साथ अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर देजेगा अगर आप चैनल के ओपर भी पहली बार आए हैं तो प्लीज से चैनल को भी subscribe कर देजेगा तो चलिए दोस्तो आज किस वीडियो में इतना ही मिलते हैंगल इतना हीडियो